सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi Study, changing the way of education. दोस्तों आज से 6 बजे आपको डेली मैथ की क्लास मिलेगी। आज मैथ में आपको फर्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगा फोर्थ सेमेस्टर का। अगर जिन साथियों, जो साथी थर्ड सेमेस्टर में हैं, जिनको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो थर्ड सेमेस्टर की क्लास है वो 8 बजे रात को चलती है और फोर्थ सेमेस्टर की क्लास आज से आपको डेली 6 बजे मैथ की क्लास मिलेगी। फर्स्ट चैप्टर जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे घातांक। ये घातांक क्या होता है, ठीक है ना। देखिए घातांक के अंतर्गत दोस्तों हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है वह चीज़ें पढ़ लेते हैं। पहली बात तो हमको वर्ग पढ़ना है, ठीक है ना। घातांक के अंदर हमको वर्ग पढ़ना है। दूसरी बात हमको वर्गमूल पढ़ना है। ये वर्ग और वर्गमूल हम लोग साथ में पढ़ेंगे, बिल्कुल दिक्कत मत लेना। फिर तीसरी बात हमको पढ़ना है घन, ये पढ़ना है घन। और चौथी बात हमको पढ़ना है घनमूल। क्या पढ़ना है? घनमूल। ये घनमूल होता है। तो दोस्तों देखिए वर्ग और वर्गमूल इसको हम लोग साथ में लेकर चलेंगे, घन और घनमूल इसको भी हम लोग साथ में लेकर चलेंगे। जितने भी आपके चैप्टर हैं मैथ में, जितने भी चैप्टर हैं, एक चैप्टर आपका कम से कम 5 से 6 दिन चलने वाला है, ठीक है ना। एक चैप्टर आपका कम से कम 5 से 6 दिन चलने वाला। क्यों? क्योंकि भाई पूरा मैं आपको क्या करूंगा, बेसिक बताऊंगा, पूरा मैं आपको बेसिक से ले चलूंगा, क्योंकि जब पढ़ ही रहे हो तो 100% आपकी अच्छी तैयारी होनी चाहिए, 100% आपकी अच्छी तैयारी होनी चाहिए। तो शुरुआत करेंगे घातांक से। ये घातांक क्या होता है, ठीक है ना। देखिए घातांक के नाम में ही छिपा है कि हमारा घातांक क्या होता है। अगर दोस्तों मैं घातांक का मतलब बताऊंगा, घातांक देखिए जैसे मैंने एक संख्या लिख दिया 10 गुणे 10 गुणे 10 गुणे 10 गुणे 10, मैंने कहा इसको घात के रूप में व्यक्त करो या इसको छोटे फॉर्म में बनाओ, तो आप कैसे बनाओगे? देखो 10 यहाँ पर, 10 यहाँ पर, 10 यहाँ पर, 10 यहाँ पर और 10 यहाँ पर, तो सभी स्थानों पर 10 10 सेम है, तो 10 को एक बार लिख लेते हैं। फिर बात करते हैं ये 1, ये 2, ये 3, ये 4 और ये 5। 10 कितनी बार आया? 5 बार, तो इसकी घात लगा देते हैं 5, इसकी घात लगा देते 5। जो ऊपर लगता है यही हमारा घात कहलाता है, जो ऊपर लगा होता है यही हमारा घात कहलाएगा। ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन पूछेगा कि निम्नलिखित को घात के रूप में व्यक्त करो, या क्वेश्चन पूछ लेगा, कह देगा कि निम्न को छोटे रूप में लिखो, तो आपको यही बात वहां पर करनी है। इसको बताऊंगा, निकालना भी बताऊंगा, पहले आप बेसिक चीजों को समझ लीजिए बस, ठीक है ना। ये बात होती है दोस्तों। ये घात आपसे पूछेगा क्या होगा, तो किसी संख्या को शॉर्ट फॉर्म में दिखाने को हम लोग घात बोलते हैं, छोटे फॉर्म में दिखाने को घात बोलते हैं। क्लियर? अब देखो समझो, अगर कोई संख्या मान लिया मैंने ए है, कोई संख्या ए है, इसकी घात m है और कोई संख्या n है जिसकी घात n है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जब आधार समान होते हैं, जब बेस समान होता है तो एक बेस को लिख लेते हैं और घातों को आपस में ऐड कर लेते हैं। ये एक फार्मूला बनकर रेडी हो जाता है कि जब बेस समान होते हैं तो उनकी घातें जुड़ जाती हैं। जैसे मैं कह दूं दो की पावर छः और गुणे दो की पावर छः बराबर क्या हो जाएगा, तो देखो भाई ए ए घातें सेम है, आधार सेम है, और घातें सेम हो या ना हो उससे हमसे नहीं मतलब, खाली बेस समान होनी चाहिए। बेस समान है तो घातें जुड़ जाएंगी, यानी ये हो जाएगा दो की पावर छः प्लस का छः, जिसको हम कह सकते हैं दो की पावर बारह, दो की घात बारह। तो ये बात होती है, ठीक है ना। अगर दोस्तों दूसरा फार्मूला क्या बनकर तैयार होता है, अगर किसी, मैंने मानिए ए, एक की पावर एम है, एक की पावर एम है और इसकी पावर एन है, किसी पावर के ऊपर पावर चढ़कर लगी होती है, किसी पावर के ऊपर पावर लगी होती है, तो क्या हो जाता है, एक की पावर एम एन हो जाता है, यानी मल्टीप्लाई हो जाता है दोस्तों। क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। अब कैसे हो जाता है सुनो, मैंने कहा कि दो की पावर तीन की पावर चार, <coughs> दो की पावर तीन की पावर चार, तो क्या हो जाएगा, दो की पावर चार गुणे का तीन, यानी कि हम इसको दो की पावर बारह कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं भाई, चार तिया बारह, चार तिया बारह, दो की पावर बारह कह सकते हैं। तो ये कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए दोस्तों कि जब बेस समान होते हैं तो गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, जब बेस समान होंगे तो गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। अच्छा, एक फार्मूला यहां से और बनता है, एक फार्मूला यहां से और बनता है, क्या बनता है तो वो चीज समझो। देखो तीसरा फार्मूला, अगर एक की पावर m भागे का एक की पावर n है, अगर बेस समान है, बेस समान है और उनकी पावर जो है वो चाहे जो हो, अगर बेस समान है और उनकी पावर चाहे जो उसे भाग करते हैं तो हमेशा वहां पर घातें घट जाती हैं, यानी ए की पावर m माइनस एन हो जाएगा। <coughs> जैसे मैंने कहा कि दो की पावर छः भागे का दो की पावर चार क्या बच जाएगा, तो बेस इक्वल है, बेस बराबर है, तो दोस्तों क्या कह सकते हैं, दो की पावर छः माइनस का चार कह सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल कह सकते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा, दो की पावर दो, it will be right answer. दो की पावर दो मेरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये सभी को कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर होंगे, यहां तक की कहानी समझ में आई है तो आगे की बात को बढ़ाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर जिनको ये फार्मूले नहीं पता है, ठीक है ना, जिनको दोस्तों ये फार्मूले नहीं पता है वो स्क्रीनशॉट ले सकता है।
चलिए ठीक है ना, ओके। अब देखिए, अब जो बात करेंगे दोस्तों वो वर्ग की बात करेंगे, वर्ग की बात करेंगे। ये घातांक क्या होता है, इससे रिलेटेड क्या क्या फार्मूले हमको पढ़ना है, वो चीज़ हम लोग एक दो फार्मूले होते हैं और हैं, इसमें फार्मूले बहुत से होते हैं, मैं आपको वही बता रहा हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक दिन में जितना पढ़ाऊंगा उतना बिल्कुल पक्का पढ़ाऊंगा। देखिए अब बात करते हैं वर्ग की, जिसको बोलते हैं स्क्वायर। क्या बोलते हैं? स्क्वायर। ये वर्ग क्या होता है? तो वर्ग का मतलब दोस्तों, जैसे मैंने कह दिया एक, मैंने कह दिया एक का वर्ग करो, <coughs> एक का वर्ग करो, इसका वर्ग करना, तो वर्ग का मतलब इसी का इसी संख्या से गुणा कर देंगे, एक का एक से गुणा करा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, जब बेस समान है तो घातें जुड़ जाती हैं, यानी एक की पावर क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी, और एक की पावर दो का मतलब एक आ जाएगा, ठीक है ना। अब मैंने कहा दो का वर्ग बताओ, तो दो गुणे दो, यानी इसको कह सकते हैं दो की पावर दो, और दो की पावर दो का मतलब चार होता है। ऐसे तो ना मैंने कह दिया तीन का वर्ग, तो तीन गुणे तीन हो जाएगा और तीन की पावर दो हो जाएगा, क्योंकि बेस समान है तो जुड़ जाएंगे, तो तीन की पावर तीन हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन की पावर तीन हो जाएगा, ओ सॉरी तीन की पावर दो, तो यहाँ क्या हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक की बात को, कोई दिक्कत नहीं। जैसे अगला मैं कह दूं चार, तो चार का वर्ग करने के लिए उसी संख्या से उसी संख्या से गुणा, तो ये हो जाएगा चार का वर्ग, और चार का वर्ग क्या होता है, सोलह होता है। ऐसे करके दोस्तों आपको कम से कम बीस तक वर्ग याद होने चाहिए, आपको बीस तक वर्ग याद होने चाहिए। अब देखो कैसे, देखो कैसे, इतने छोटे छोटे तो आप लोग निकाल लोगे, लेकिन मैं आपसे कह दूं, मैं आपसे कह दूं कि सर हमको ना अट्ठानबे का वर्ग करके बताओ, तो आप कहोगे अट्ठानबे गुणे अट्ठानबे, एक से इसका मल्टीप्लाई कराओगे तो कितना आएगा। छोटी छोटी अंकों का, छोटे छोटे संख्याओं का तो आपने कर लिया भाई, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अब इनका वर्ग कैसे करोगे? तो देखो आपको पहला पॉइंट, पहला पॉइंट कम से कम आपको दस तक वर्ग याद होने चाहिए, दस तक वर्ग बिल्कुल जुबां पे रटे होने चाहिए, बस याद कर लीजिए। एक का एक, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का उनचास, आठ का चौंसठ, नौ का इक्यासी और दस का सौ। आपको दस तक वर्ग याद होने चाहिए। तो यहां पर क्या हो जाएगा, नाइन्टी एट का पावर टू, नाइन्टी एट का पावर टू हो जाएगा ना। अब देखो आपको अगर शॉर्ट में निकालना है, बिल्कुल जबरदस्त ट्रिक दोस्तों बता रहा हूं कैसे। फर्स्ट नंबर आपको क्या करना है, इकाई के अंक का वर्ग करना है। क्या करना है, इकाई का वर्ग करना है। पहला नंबर आपको इकाई का वर्ग करना है, समझ कर चलना। दूसरा नंबर आपको क्या करना है, इकाई गुणे दहाई, इकाई गुणे दहाई और गुणे कर देना है दो, इकाई गुणे दहाई गुणे का कर देना है दो। और तीसरा का नंबर आपको जो करना है वो करना है दहाई का वर्ग। हाँ भाई, क्या करना है? दहाई का वर्ग आपको करना है, ये दहाई का वर्ग। आप कहोगे सर आपने क्या बता दिया है, तो सुनो भाईजान, सुनो भैया जी, मैंने क्या बताया है तो वो बात समझो। मैंने कहा भाई कि देखो अब इन चीजों को हम कैसे फॉलो कर सकते हैं, इन तीनों नियम को कैसे फॉलो कर सकते हैं समझो। जैसे मैंने एक क्वेश्चन कह दिया कि आपको 25 का वर्ग बताना है, 25 का वर्ग बताना है, ठीक है ना, वर्ग बताओ, तो आप इसको कैसे लगाओगे? या तो 25 का वर्ग आपको याद हो या फिर आप 25 गुणे 25 करके अपना टाइम वेस्ट करिए। सीधा मेथड समझिए। वर्ग का मतलब पावर दो, तो पावर दो कर दिया। अब इस कंसेप्ट से चलिए, पहले इकाई का वर्ग, इकाई क्या है पाँच, तो पाँच का वर्ग पच्चीस, पच्चीस का पाँच हासिल कितना आ गया भैया, दो आ गया। हमेशा इकाई लिखते हैं, दहाई को कैरी ले लेते हैं। फिर इकाई गुणे दहाई गुणे दो, पाँच दूनी दस, दस दूना बीस, बीस में दो जोड़ेंगे बाईस, हासिल कितना आ गया, दो आ गया। अब आ गया दहाई का वर्ग, दहाई का वर्ग आता है दो, दो का वर्ग चार, और चार दो जोड़ोगे छः, छः सौ पच्चीस भैया आंसर आ गया। कोई दिक्कत बोलो नहीं, प्रूव हो रहा है तो समझो भैया। पच्चीस गुणे पच्चीस है तो कहोगे इसका गुणा कराओगे तो पाँच हम पच्चीस के पाँच दो आ गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, बीस दो बाईस आ गया, दो दूनी चार दो छः, छः सौ पच्चीस आ गया। छः सौ पच्चीस से तो लाए हैं, बोलो भाई। अच्छा ठीक है, देखो अब अगर मैं बत्तीस का वर्ग आपसे करने को कहूं तो देखो कितनी आसानी से निकालेंगे। सबसे पहले इकाई का वर्ग, इकाई है दो, तो दो दूनी हो गया चार, हासिल कुछ नहीं आया। फिर दहाई गुणे इकाई गुणे दो, दो तीन छः दूनी बारह, बारह के दो हासिल एक आ गया। फिर दहाई का वर्ग और दहाई का तीन त्रिक का नौ, नौ एक दस, एक हजार चार आ गया मेरा किसका, बत्तीस का वर्ग। समझे? अगर नहीं समझ में आया तो देखो, अगर बत्तीस गुणे बत्तीस करोगे तो कितना आएगा, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, छः छः बारह के दो एक आ गया, तीन त्रिक का नौ, नौ एक दस, एक हजार चौबीस आ गया आपके क्वेश्चन का सही जवाब। बोलो दोस्तों, देखो अगर मैं कह दूं यहां से उनचास का निकाल लो, चलो चलो उनचास का निकाल के बताओ वर्ग कितना होगा। दो अंकों का यानी निन्यानबे तक दो सेकंड में, मात्र दोस्तों दो सेकंड में आप एक से लेकर निन्यानबे तक का वर्ग निकाल सकते हो। पढ़ोगे क्या, दूसरों को भी पढ़ाओगे। हाँ पढ़ोगे क्या, दूसरों को भी पढ़ाओगे, बस लगे रहना। उनचास का वर्ग, नौ का वर्ग इक्यासी का एक कैरी आ गया आठ, नौ चौके छत्तीस दुन्ना बहत्तर, बहत्तर आठ कितना हो गया भाई, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस दुन्ना बहत्तर, क्योंकि इकाई गुणे दहाई गुणे दो, उधर नियम भी लिखे हैं, देखे चलना। नौ दो चौके छत्तीस दुन्ना बहत्तर, बहत्तर आठ हो गया भैया अस्सी, अस्सी का जीरो हासिल आ गया आठ, हासिल आठ, चार चौके सोलह और सोलह में आठ जोड़ेंगे, सोलह आठ कितना होता है भाई, आठ चौदह चौबीस, चौबीस जीरो एक आपके क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगर देखिए, अगर आपको लग रहा है कि कहीं मिस्टेक हो रही है, पूरा आपको सेटिस्फाई करूंगा, तो आप उनचास गुणे उनचास करोगे, उनचास गुणे उनचास करोगे तो इतना आना चाहिए। नौ नौ इक्यासी आ गया भैया, ठीक है ना, नौ नौ कितना हो गया इक्यासी, तो इक्यासी का एक हासिल कितना आ गया आठ, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस चार चालीस, चार चौवालीस, नौ चौके छत्तीस, चार चौके सोलह, सत्रह अट्ठारह उन्नीस, जोड़ोगे एक छः चार दस, नौ चार तेरह, तेरह एक चौदह और एक एक दो, चौबीस जीरो एक, चौबीस जीरो एक यहाँ पर भी आया है। बोलो बोलो फॉलो हो रहा कि नहीं? तो रुको, अभी रुको, थोड़ा सा और प्रयास करते हैं, ठीक है ना, थोड़ा सा और। देखिए फर्स्ट क्लास है इसलिए आपको ये सब सिखा रहा हूँ, ये सब सीख गए तो देखो कितनी आसानी से क्वेश्चन को लगाओगे भाई, बहुत आसानी के साथ क्वेश्चन को लगाओगे। देखिए मेरा मकसद क्या है, केवल आपको सिखाना, केवल सिखाना। मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं है कि मैं केवल आपके सामने आऊँ, क्वेश्चन लेकर आऊँ, केवल क्वेश्चन सॉल्व कराऊँ, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपने मन से पढ़ा तो पीढ़ी भर याद रखोगे भैया कि वो चीज़ हमने पढ़ा था। बिल्कुल याद नहीं, अगर आपको इस बात बिलीव नहीं हो रहा है तो मात्र चार या पाँच दिन क्लास को अटेंड करना, क्योंकि एक दिन में आप किसी को नहीं समझ सकते हो। चार पाँच दिन आप क्लास को अटेंड करना, लगेगा कि हाँ यस हमको यहाँ से प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है ना। और अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक कर देना। देखो क्या कहा गया, अब अगर बात करते हैं मैं यहाँ पर छप्पन, मैंने कहा छप्पन का वर्ग करो, देखो कितनी फास्ट तरीके से निकालेंगे। छः चार की छत्तीस हासिल आ गया तीन, छः पंचे तीस दुन्ना साठ, तीन तिरसठ हासिल आ गया छः, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस छः इकतीस छत्तीस, आपके क्वेश्चन का सही जवाब। बोलो यही तीन नियम फॉलो कर रहे हैं, इतनी जल्दी दो सेकंड लग रहे हैं मात्र इनको निकालने में। देखो अगर नहीं अब लग रहा है तो छप्पन गुणे छप्पन कर लीजिए, छः चार के छत्तीस, छः पंचे तीस और तीस तीन हो गया तैंतीस, ठीक है ना, पाँच छक्के तीस, पाँच पंजे पच्चीस, तीन अट्ठाईस हो गया, छः हो गया, तीन हो गया, आठ दो दस ग्यारह हो गया, दो एक तीन इकतीस छत्तीस, इकतीस छत्तीस आ गया। अगर मैं कह दूं चौरानबे, चौरानबे का वर्ग कितना हो जाएगा, देखिए कैसे निकालें चुटकियों में, चार चौके सोलह, एक हासिल आ गया, नौ चौके छत्तीस दुन्ना बहत्तर, एक तिहत्तर के तीन हासिल कितना आ गया भाई, सात आ गया, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी सात कितना होता है, नौ नौ इक्यासी सात अट्ठासी, अट्ठासी छत्तीस आ गया आपको क्वेश्चन का सही जवाब। बोलो कोई दिक्कत यहां तक? तो ये होते हैं वर्ग, ये होते हैं वर्ग। बस आपको दस तक वर्ग याद करने हैं भाई, दस तक वर्ग याद करने। अभी बताऊंगा वर्गमूल भी कितना से लंबा वर्गमूल हो, दो मिनट में निकालोगे। लीगल मेथड भी बताऊंगा, शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा, क्योंकि बहुविकल्पी में आ गया तो आंख बंद करके आंसर ये सही है। क्लियर? अब देखिए बात करते हैं आगे कुछ कंसेप्ट की, आगे कुछ कंसेप्ट की बात करते हैं। वर्ग हो गया, वर्ग क्या होता है मैंने सीख लिया ना, बोलो भाई यहां तक कोई दिक्कत है? यहां तक तो कोई दिक्कत होगी नहीं, किसी भी साथी को यहां तक कोई भी दिक्कत नहीं होगी।
देखिए अब दूसरा जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे वर्गमूल। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? वर्गमूल। वर्गमूल का चिन्ह कैसे लगता है? तो वर्गमूल का चिन्ह ऐसे लगता है, ऐसे लगता है वर्गमूल का चिन्ह। जैसे एक संख्या मैंने कह दिया, एक संख्या मैंने कह दिया 625 का वर्गमूल बताओ, 625 का वर्गमूल बताओ, वर्गमूल बताओ, तो आप कैसे वर्गमूल निकालोगे बताओ भाई, कैसे वर्गमूल निकालोगे? तो दोस्तों जो वर्गमूल होता है इसकी निकालने की मैंने आपको एक बार बताया था, टोटल दो विधियां होती हैं, एक होती है गुणनखंड विधि और एक होती है आपकी भाग विधि। एक होती दोस्तों गुणनखंड विधि, एक होती भाग विधि। दोनों विधियों से आपको बताऊंगा, इधर बताऊंगा गुणनखंड विधि और उधर बताऊंगा आपको भाग विधि, ठीक है ना। गुणनखंड इधर बताऊंगा, इधर आपको भाग विधि बताऊंगा। घनमूल और वर्गमूल निकालने की सबकी विधियां बताऊंगा। पहले वर्गमूल पढ़ रहे हैं इसलिए वर्गमूल बता रहे हैं। अगर गुणनखंड विधि तो 625, आपने सेकंड सेमेस्टर और फर्स्ट सेमेस्टर थर्ड में पढ़ा होगा कि गुणनखंड कैसे होते हैं। किसी संख्या के हम लोग अभाज्य गुणनखंड करते हैं। अब देखो लास्ट में जब कोई डिजिट, जब कोई इकाई अंक पाँच होगा, जब कभी वो संख्या हमेशा पाँच से कटेगी। पाँच से काटेंगे तो पाँच एक कम पाँच, एक बच गया बारह, पाँच दूनी दस हो गया, दो बच गया पच्चीस हो गया, पाँच पंजे पच्चीस हो गया। यहाँ पर काटेंगे तो पाँच दूनी दस, दो बच गया पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस, फिर पाँच से काटेंगे तो पाँच पंजे पच्चीस और ये पाँच एक कम पाँच। अब मैंने अभी बताया कि वर्ग का मतलब क्या होता है, दो दो, यानी वर्ग का मतलब घात दो, तो वर्गमूल में हमेशा दो दो के जोड़े बना लेंगे बस। हमेशा वर्ग वर्गमूल में दोहई की बात करेगा। अगर किसी संख्या का वर्ग निकालने के लिए कहेंगे तो घात दो, और किसी संख्या का वर्गमूल निकालने के लिए करेंगे तो दो दो के जोड़े बनाएंगे। अब हम लोग प्रत्येक जोड़े से एक एक ले सकते हैं। एक जोड़ा ये बना तो ये हो गया पाँच, एक जोड़े से मैंने एक ले लिया, एक जोड़ा ये बना तो इस जोड़े से मैंने एक लिया, पाँच पंजे पच्चीस, छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस मेरा सही जवाब हो जाएगा, पच्चीस मेरा सही जवाब हो जाएगा। छोटे छोटे से बिल्कुल लेकर चल रहा हूँ क्वेश्चनों को, बड़े बड़े क्वेश्चन कराऊंगा, बिल्कुल बड़े बड़े तीन या चार डिजिट के वर्गमूल वर्ग निकालूंगा, याद रखना। अब देखो भाग विधि दोस्तों कैसे लगाते हैं। 625, देखिए आप यहाँ पर पहले बाद में जोड़े बनाते थे, बाद में जोड़े बनाते थे, यहाँ आपको पहले जोड़े बनाने हैं। कैसे बनाने? आपको हमेशा पीछे से जोड़े बनाने हैं, हमेशा पीछे से जोड़े बनाने हैं, तो पीछे से आपको दो दो के जोड़े बनाने। अब आप कहोगे सर यहाँ पर आप एक जोड़ा नहीं बन रहा, कोई बात नहीं है, पीछे से बनने चाहिए, आगे बने या चाहे ना बने, पीछे से बनने चाहिए, आगे बने या ना बने कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो देखो पहला जोड़ा मेरा छः का है, पहला जोड़ा 25 का, दूसरा जोड़ा मेरा छः का। तो देखो इसको कैसे लगाते हैं, हमेशा जो पहला अंक है, पहला अंक जोड़े बनाएंगे इकाई से, हल करेंगे दहाई से, जोड़े बनाएंगे इकाई से, हल करेंगे दहाई से, दिमाग में फीड कर लेना, जोड़े बनाएंगे इकाई से, हल करेंगे दहाई से। तो तीन, अब ऐसा कोई एक वर्गमूल लीजिए, ऐसा कोई किसी संख्या का वर्ग करिए कि तीन से ज़्यादा ना हो, कम रह जाए या फिर पूरा पूरा कट जाए या फिर ज़्यादा ना हो। तो दोस्तों एक होता है दो का वर्ग, दो का वर्ग होता है चार और तीन का वर्ग होता है नौ। बताओ किस संख्या का वर्ग करें कि छः से ज़्यादा ना हो, दो का करें कि छः का करें? तो आप कहोगे सर दो का करें, दो का कम है, भाग करते दो है का तो कम है तो जाते हैं, तो यानी दो का वर्ग करेंगे तो एक संख्या यहाँ एक संख्या यहाँ, दो दुन्नी हो जाएगा चार, दो दुन्नी हो गया चार। अब घटा लेंगे, छः में से दो जाएगा तो दो बचेगा, ठीक है ना। अब देखो क्या करेंगे, अब ये जो दो ऊपर लिखे हो इस दो को उठा के यहाँ पर ऐड कर देना है, दो दो हो जाएगा चार, दो दो हो गया चार। अब क्या करेंगे, अब अगला जोड़ा उतार लेंगे। अगला जोड़ा क्या है मेरा पच्चीस। हमेशा दोस्तों जोड़े में संख्याओं को उतारेंगे, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर कोई एक ऐसी संख्या लिखो कि दो सौ पच्चीस पूरी पूरी कटनी चाहिए, कोई एक ऐसी संख्या लिखो उसी से मल्टीप्लाई कराओ, पूरी पूरी कटनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ पाँच, पाँच से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो पाँच पंजे पच्चीस, दो, पाँच चौके बीस, दो बाईस, पूरा पूरा कट गया। ये पाँच उठा के यहाँ पर ऐड कर दिए, हो गया पचास। यहाँ जो आएगा आंसर पच्चीस आया, पच्चीस मेरे क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। पच्चीस आया मेरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन अभी बुक के नहीं है, पूरा बेसिक बता रहा हूँ। फिर बुक के क्वेश्चन यूं चुटकियों में पक्का एकदम खल्लास करोगे चुटकियों में। निरंतर लगे रहना छः बजे शाम को। सभी दोस्तों के पास शेयर करा दीजिए, सभी को नोटिफिकेशन मिलना चाहिए। जो नए व्यूअर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करते चलेंगे, जब अच्छा लगे तब, कोई जरूरी नहीं, जबरदस्ती नहीं, जब अच्छा लगे, ठीक है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं दोनों विधि से एक और क्वेश्चन को, एक और क्वेश्चन को दोनों विधि से भाई मेरे देख लेते हैं, ठीक है ना। चलिए भाई ओके देखते हैं, चलिए ओके, यहां तक की बात को समझे कि नहीं समझे? वर्गमूल दोनों विधियों से निकालना मैंने सीख लिया है। देखो समझो भाई, अब मैंने एक संख्या कह दिया, एक संख्या मैंने भाई कह दिया पाँच सौ उनतीस, ठीक है ना। मैंने कह दिया पाँच सौ उनतीस।
का वर्गमूल बताओ। पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल आपको बताना है, वर्गमूल बताओ पाँच सौ उनतीस का। तो देखो ये हम इधर निकालेंगे भैया जी गुणनखंड विधि। कौन सी विधि? गुणनखंड विधि निकालेंगे। तो पहले हम तो पाँच सौ उनतीस को ऐसे ही ऐसे लिख लेते हैं। अब पाँच सौ उनतीस किससे कटेगा? देखो तीन से कटता है क्या? तीन एक कम तीन, तीन दो बच गया बाईस, तीन से नहीं तेईस से कटेगा भैया ये। तो तेईस दुन्ना हो गया छियालीस और तेईस तिया हो गया उनहत्तर, तेईस से कम हो गया तेईस, कट गया पूरा पूरा। यानी यहाँ पर एक जोड़ा बना बस केवल तेईस का, तो तेईस मेरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तेईस मेरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तेईस मेरे क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब। अब इसी को अगर मैं भाग विधि से निकालूं, सुनना, इसी को मैं अगर भाग विधि से निकालूं तो कैसे निकलेगा? भाग विधि से निकालने के लिए संख्या को सबसे पहले एज इट इज लिख लेते हैं। पाँच सौ उनतीस को मैंने लिख लिया। अब पीछे से जोड़े बनाएंगे, एक जोड़ा ये उनतीस का बना, एक पाँच का बना। तो अब कोई एक ऐसी संख्या लेंगे कि पहले वाली संख्या के वर्ग से कम हो। तो ये मैंने लिख लिया दो, क्योंकि दो का वर्ग चार होता, पाँच से कम है, पाँच में से चार घटाएंगे तो एक बचेगा और अगला जोड़ा उतारेंगे तो उनतीस हो गया। अब इस दो को यहाँ पर ऐड कर लेंगे, दो दो हो गया चार, ठीक है ना। अब कोई एक ऐसी संख्या लिखिए, उसी से मल्टीप्लाई कराइए, उतना आना चाहिए या इससे कम रह जाना चाहिए। तो तीन गुणे तीन, मैंने तीन यहाँ लिखा, तीन यहाँ लिखा, तीन से मल्टीप्लाई कराएंगे, तीन त्रिक की नौ, तीन चौके बारह, पूरा पूरा कट गया। इस तीन को यहाँ पर लिख देंगे, ये पूरा कट गया, यहाँ तेईस तीन हो गया भैया छियालीस। ये यहाँ जो आया मेरे क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, तेईस मेरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको आज की फर्स्ट क्लास अच्छी लगी होगी। देखिए क्लास अभी थोड़ा सा शॉर्ट में मिल रही है, क्यों मिल रही है? टाइम जब आगे और आएगा तो टाइम बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन जितना दिन में पढ़ाऊंगा बिल्कुल सटीक आपको बताऊंगा। पाँच से छः दिन में मैंने बताया मैं चैप्टर खराब कर पूरा खत्म कर दूंगा तो खत्म हो जाएगा, सारे क्वेश्चन आपके बुक के करा दूंगा। अरे कराऊंगा क्या मैं, आप खुद से कर लोगे, आप लेक्चर को देखोगे बस अच्छे से। तो मिलेंगे कल नए नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।